दुमरिया गंसे बीजेपी प्रत्याश्वी के बिगडे बोल दूसरी पार्टी को वोट देने वालों पर किया बद टिपड़ी पेंजारी में जल सभा के दोरान दिया बया सीधापूर में आमिश शहाने अखिलेश पर बोला हमला कहा रोज फुल टॉस बॉल डालते हैं अखिलेश प्रदेश में केवल बीजो के कच हर्टा बोला थे लखनों में दिले के सियाम के जिवाल का बयान कहा दो तरह के होते हैं आतंकवाधी एक जनता को दूसरा भरस्टा चारियों को जराने वाला अखिलेश पेमियों के लिए खुश खबरी तीन दिन ताज महल में फ्री एंट्री मुगल शेहनशा साजवा का मनाए जाएगा उर नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूजबल इंडिया और आपके साथ मैं हूँ काजोन रायन शुरबात करेंगे उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों की सधात नगर के जुमरिया गंज से बीजेपी प्रत्याशी रागवेंद्र प्रताप सिंग लगातार आचार सहीता का उलंगन कर रहे हैं चिराप्रशार में अम मर्यादित भाषा का अस्तमाल भी बखू भी कर रहे हैं कभी अल्प संक्यक समुदाय तो कभी बहुत संक्यक समुदाय के लोगों को निशाना बना रहे हैं इसी कड़ी में उनका एक वीडियो तेजी के साथ वारल हुआ है जिसमें वो दूसरी पार्टी को वोट देने वालों पर अबद्र परिभाशा का स्तमाल कर रहे हैं वीडियो दो दिन पुराना बताया जा रहा है साथी डुमर्या गंच के पेंडारी का ये वीडियो बताया जा रहा है तो सद्धात नगर की तस्वीरे या ये कहें कि वीडियो तेजी के साथ वारल हो रहा है जोहां आपने अभी सुना किस तरह से बीजेपी प्रित्याश्वी रागवेंद्र परताप के बोल बिगर चुके हैं अल्प संख्या खो बहु संख्या खो हर किसी को लगातार वो गलत शब्दों से नवाज रही है दूसरी पार्टी को वोट देने वालों पर अबद टिपड़ी भी लगातार कर रही है तो एक बार फिर से आपको सुनवाते हैं कि आखिर बीजेपी प्रत्याशी रागवेंद्र प्रताप क्या के रहे हैं उनके बोल जो है तो सुना आपने किस तरह से रागवेंद्र प्रताप लगातार आम मर्यादित भाषा का इस्तमाल कर रहे हैं यह वीडियो इतना जादा अभद्र था मतलब अभद्र भाषा का इस्तमाल किया गया था कि हमें बार बार बीप का इस्तमाल करना पड़ा है और इसी खबर पर जादा अपडेट के लिए मेरे सयोगी बबलु सिंग मेरे साथ जुड़ गए हैं बबलु रागवेंद्र प्रताप सिंग अबद्र भाषा विज्यो बारल कारवाई कुछ हुई है नहीं हुई है क्योंकि लगातार आचार सहीता को लंगन कर रही है जगा कि ये वीडियो तीन दिन पुराना बताया जारा है जहां मंद्री एक मंच को सम्मूदित करते हुए वहां एबोल लहे थी कि अगर जिन लोगों की बेतुके बयानवाजी हुए है जिन लोगों की बिख़ए बोल हुए है उन लोगों को 10 मार्च के बाद दिखाता है या तो वो जील जाएंगे या तो जाएंगे या जो गाउँ चोड़ें इस तरीके के दंकी का जब ये लगाता धंकी दे रहे हैं तो कि मंतरी प्रभाव साली बताया रहे हैं और ये बाव बली बताया रहे हैं तो बबलू लेकिन इतने आमर्यादित क्यों हो गए यहां पर बीजेपी प्रत्याशी की इतनी अबद्र भाशा का स्तमाल करें कि हम जंता को ठीक तरीके से सुनवा भी नहीं सकते कि यह सब्सें करता को कहा है किसे ताकर नसा है तरहिह हैं और इस तरिके बाकित लग माना हैं तो अभी इस पूरे मामले पर को हम फिर पूरी था रहे होने ही कार नहीं की जा रहे है किसी ने कुछ नहीं का है, कोई प्रतिक्रिया नहीं आ रही है यह कि पूरां है और जले सोशल मेरी पहुंचा लेक्र सद्धाथ नगर का यह पुरा मामना है BJP प्रत्याशी है रागविन प्रताप सिंग जिनका एक वीडियो तेजी के साथ वारल हुआ है वीडियो ऐसा है हमने दो बार आपको सुनाया लेकिन पूरा आपको नहीं सुना सकते क्योंकि भाशा को जो इस्तिमाल किया गया है वो बहुत ही अबद्र है तो हम आपको नहीं सुनवा सकते हैं लेकिन इससे जरूर कहा जा सकता है कि वाकई BJP प्रत्याशी के बोल बिगड़ चुके हैं कॉंग्रिस प्रवक्ता अंशु अवस्तिया मासा जुड़ गए हैं अंशु जी सबसे पहले आपका न्यूजबल इनिया में बहुत स्वागत करती हूँ अंशु जी आचार सहीता लगी हुई है उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि भारी बरकम भीड़ निकल रही है एसे मिं सिधाथ नगर से एक वीडियो सामने आता है बीजेपी प्रत्यासी है रागवेइन प्रताप सिंग् proudly वह कहते हैं यह कहते हैं कि में सुन्वां ही नहीं सकती है उत्वा बहुत ही गलत है कि मैं नहीं कह सकती बाटपा के नेताओं को सत्धा का एंकार है और जनता इनका एंकार तक महार्च को चूर चूर करने जा रही तो कि जनता ने जनादेश दिया था कि नौगरिया मिलेंगी उतर परदेश में बेरुज़ारी समाफ होगी लेकिन नौजवानों को क्या मिला? लाटी मिली, जिल मिला, मुगत्मा मिला प्रदेश की बेटियों को प्रदेश की बहनों को अब मानित किया भारती जन्ता पार्टी ने अब वक्त आ गया है इसाब किताब करने का आप चिंथा मकरिये आने वाली 10 मार्श की तारी उत्तर प्रदेश में भारती जनता पार्टी की ताबूत में आखरी कील ताबित होकेगी और प्रदेश का कितान नौजवान महिलाएं तभी भाजपास से अपना हिसाब किताब करने जिले तैयार हो चुके यहां अंचुचे एक चीज़ आप से पूछना चाहूंगी कि चलिए अल्प संक्याप को लेकर तो लगातार यह कहते ही रहते हैं लेकिन इनुन ने तो बहुत संक्याप को भी नहीं छोड़ा है हर किसी को गाली गलोच कर रहे हैं वीडियो में खुले आप चत्ता का एंकार है कि दो गलोच करने जा रहे हैं जनता इसका इसाब किताब कर ने जा रही है तो पहले से मुबारक बाद आपको दैनने वां दैने निवां चलिए बहुत शुक्रिया आपका हमार साथ जुढने के लिए तो सिधार्टनगर के विडियो जिस पर तिक्रियाई लगातार हम ले सबसे बड़ी बात जो उन्होंने यहां नियूसमाल इंडिया पर कहा है कि कॉंग्रेस सरकार बनाने जारे है अतर प्रदेश में यह सबसे अहम जो उनKा बयान है वो माना जाएगा क्यूंकि लगातार बीज़े पिए कहती है कि कॉंग्रेर्स का तो सूपड़ा साफ हो जाएगा लेकिन किन सथी आ यह रहे हैं उत्तर प्रदेश के चुनावों की जो अलग Points से पर ची जो आम जनता है उनके साथ गाली को लॉच कर रहे हैं और कहते हैं कि जो दूसरे को वोट देगा, उनको हम कुछ नहीं समझते, चाहे वो अल्प संक्या को, चाहे वो बहु संक्या को, तो आप समझिये और जानिये कि ये किस तरह से आम जनता से बात्चीत कर रहे हैं, ये तस्वीरे और ये विडियो तेजी के साथ सोशल मीडिया पर अब वारल हो रहा है, चलिए आगे बढ़ते रूप करेंगे कुछ और ख़बरों का, कनौज में चनाव ड्यूटी के दौरान तब्यत खराब होने से एक होम गार्ड की जान चली गए, परिजनों का कहना है कि सेक्टर मजिस्ट्रेट के साथ होम गार्ड की ड्यूटी ल कर आगे की कारवाई चुड़ू कर दी है, सेक्टर मजिस्ट्रेट के आमानी में रवये पर मृतक के परिजरों में कापी आकरोश देखने के लिए मिल रहा है, तो चनाव के दौरान ड्यूटी लगी थी तभी होम गार्ड की मौत हो गई, जिसको लेकर परिजन कापी आकरो पहुचाना जरूरी नहीं समझा है. पहुचाना जरूरी नहीं समय परिजरों में रिक्षा चालक का खित विश्वम मल्न से हरकम मच गया, परिजनों ने हत्या की आशंका जताई, बताये जारा है कि 16 तारी को परिजनों ने कोतवाली नगर में गुम्शूद्गी की रिपोर्ट तच कराई थी, इसके कोई कारवाई नहीं की गए, बता कि वह का नाम बॉबी बताये जा रहा है, जो वनगाओं करेनी वाला था, महिश्व को कब जम लेकर पुले सागे की कारवाई में जुट गई है कि यह मेरा भाई है, चाजा का लडगा, क्या नाम इसका बॉबी और पुष्टी के लिए रहे के आपका भाई आई है, इसका नम क्या है? पूरा मामला किस तरह से है, क्योंकि जो जानकारी मिल रही है, उसके हिसाब से गुमशुद्गी की रिपोर्ट दर्श कराई थी, लेकिन कोई कारवाई नहीं की गई, सोला तारीक से युवक लापता था आसिफ क्या मेरी आवाज मिल रही है आपको? जी, जी आसिफ इस पूरे मामले को बताईए, क्योंकि जानकारी मिल रही है कि सोला तारीक से युवक गायाप था, कोतवाली में रिपोर्ट भी दर्श कराई थी, गुमशुद्गी की, लेकिन कोई कारवाई नहीं की गई, और बाद में खेत में श्रम मिला है ये एकागी पहरी घचना नहीं है, लगातार इरिक्षचा चालों के साथ इघचनाओं के अंजाम हो रही है, कभी कोई नशीले पदाद के लेने के बाद इरिक्षचा चालों को लूट कर कहीं शेतों में छोड़ जाता है, इस परिजनों का आरोप है, गंबीर आरोप है कि ह इस पूरे मामली पर पुलिस क्या क्या रही है, क्योंकि परिजन आरोप लगा रहे हैं कि पहले से ही अगर पुलिस ततपर रहती ही, तो हो सकता था कि उसे ढून लिया जाता आरोप है कि उन्होंने पहले ही गुमशुदकी की रिपोर्ट दर्ज कराए थी, लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की, वही परिजन हत्या की आशनका जता रहे है फिलाल पुलिस पूरे मामले की चानमील में जुटी हुई है, लेकिन अब तक कोई अपचारी की यहां पर बयान सामनी नहीं आया है स्पिक इंडर्देशन में अपराज और अपराधियों पर शिगंजा कसने के लिए पुलिस लगातार चेकिंग अभ्यान चला रही है इस अभ्यान के तहट पुलिस ने हीमपूर दीपा थाना शेतर से पांच शाती चोरों को गिरफतार किया पुलिस लेन के पार से भारी मात्रों में चोरी के तार बरामत किये हैं साथी पुलिस ने दो तवंचो और जिंदा कार्टूस फी बरामत किये हैं हेमपूर दीपा के थाना प्रभारी एवं उनके टीम ने चोरों के पांच सदस्यों के गैन को गिरफतार किया है इनके द्वारा विगत एक वर्ष से कई थाना छेतरों में बिजली के तार, टूबेल के मोटर, तार एवं अनमहतपूर चीजे चोरी करते थे जिसे किसानों में महीनों से आक्रोश था, आज पांच सदस्य गैन की गिरफतारी हुई है इनके कब्जे से अनेक सामान जो लगभग कीमत पांच लाख रुपई के बरामध हुए है इनके गैन का पंजीकर होगा है, इस्टी सीट खुली जाएगी, यह गैन सब एट कर भभी अव्योग पंजीकर करा जाएगा वही मेरेट पुलेंशेर हाइवे पर बिजली बंबा पुलिस चौके के पास ख़ड़े ट्रुक में कार जागुसी कार में सबार सभी लोग गंभी रूप से घाल हो गए सुचना पर पहुंची पुलिस ने सभी घालों को अस्पताल में भरती कराया जो हाइलाज के दौराने की युख की मौत हो गई सुचना पर पहुंची पुलिस रवता किश्रप का पंचना मा भरकर पोस्त मातम के लिए भी जाए और यहां रुप्रें चोटे से ब्रेक के लिए ब्रेक के बाद होंगी कुछ और ख़बरे मेरे भारत में लोगों को बरगलाना इतना आम क्यूं हो गया है तो ऐसे में जब सच और जूट के बीच फर्क करना हो जाए मुश्किल तब भारत एक नाइन में हम बात करेंगे उस परत दर परत की जहां से सच बेनकाब होगा आज के दौर में सच बोलना मुश्किल हो सकता है लेकिन इमानदार लव्ज अपने रास्ते धून लेते हैं अगर हमारे सवाल समाज में कुछ अच्छा बदलाव ला सकते हैं तो हम जूट की दीवारों के पीछे खड़े नहीं रह सकते तो सोमबार से शुक्रुवार तक मुलाकात होगी आप से न्यूजवल इंडिया के स्पेशल न्यूज बाड़कास्ट भारत एट नाइन पर देखिए भारत एट नाइन कावेंद च्वाहान के साथ सिर्फ न्यूजवल इंडिया पर विदांता एक ऐसा सैक्षिंग संस्थान जहां होता है पहतर सिक्षा का सही समाधान सिविल सर्वेसेज एक्जाम हो या फिर डिफेंस सर्वेस एक्जाम यहां सिविल सिक्षा की बार्युक्यों सिरूबरु गराती अर्श्ना यादफ कपूर इस इंसिट्यूट को देरदून में पॉपिलोली विदांता यह सक्यामी की नाम से जाना जाता है इंसिट्यूट की स्थापना हमने 2006 में करी उसके बाद निरंतर यहां से कई छातरों ने अपनी तयारी करी और सफलता प्राप्स करी हमारे संस्थार से स्थापन कर कई बच्चे यूपी और उत्राखट सरकार के अलग अलग विभागों में उच इस तर पर अपनी सेवाय दे रही है My name is Himani Pathak and I qualified PCS, UK PCS 2012 and I am currently serving as Assistant Commissioner for Canaan Sugar Department and I just want to express my gratitude and wishes to Amit Sir and Arshna Ma'am for their venture Vedanta Good afternoon everyone, my name is Shivani Tripathi, I am posted as Assistant Commissioner State Tax with Government of Uttarakhand When I started preparing for civil services, I joined Vedanta under the guidance of Amit Kapoor sir तो फिर देख इस बात की, आज ही लीजी अड्मिशन और कीजी अपना IIS PCS का सपना साकार Vedanta, an exclusive IIS Institute of Tehradun, Uttarakhand 11-A, Neembuwala, Opposite, RIMC Main Gate, Garhi Gant, Tehradun Mobile No. 93197-00579 वक्त बदला, सरकारे बदल, चहरे बदल, मुद्दे बदल, नहीं बदला तो उसका अंदाज गद्दा सुबे की कमाने बर फिर से संबाले देए गुल खाब मुझे प्रहान मंत्री का मौका, ऐसा इसे मौके से फूरी मौका प्रस्तोने हो मैं जिसके सवाल बने उत्तरा खंड की आवाज जगा नहीं, अंदाज वई है अरी चलावत के साथ भी आई हुआ देखिए पूछता है उत्तरा खंड तिलक चावला के साथ सोमवार से शनिवार शाम पांच बजे और प्रेक के बाद एक बार फिर आप सबे का बहुत स्वागत है रुख करेंगे खबरों का यूपी में चौथे चलाव के रिधूआ धार प्रचार जारी है इसे सिलसले मिग्रे मंत्रिया में शाहा सीतापुर पहुंचे जहां पर उन्होंने दावा किया कि केवल और केवल बीजेपी और कमल निशार का जल्दा बुलंद है अमिशा ने कहा उत्रप्रदेश में चौनाव के तीन फेज समाप हो गए है चौत्ता फेज तेईस परवरी को है पहले तीन फेज के चौनाव में सफा बसपा का सूपरा साफ हो गया है कॉंगर्स पार्टी दिखाई नहीं पड़ रही मई तीन फेज चौनाव को लेकर समाजवादी पार्टी के अधिया चौत्पूर्व सियम अखलेश श्यादव का कहना है कि बीजोपी के खिलाब जनता में करंट है अखलेश श्यादव ने रायबरेली की सभा में कहा है कि चौते चरंटक समाजवादी पार्टी दो शतक लगा देगी अमिशा ने कहा कि विपक्ष के नेता आपके पास आएंगे जाती की धर्म की अगड़े की पिछुड़े की बात करेंगे लेकिन आपको इन सबसे उपर उठकर मन में भारत माता की तस्वीर को याद करके कमल के निशान पर वोट करना है उन्होंने कहा कि अखलेश ऐसे गेंदबाज है जो रोज फुल टॉस बाल दालते हैं इनके बाल पर आप लोग चौका लगा दीजए करेंगे अगर की करेंगे जाती की करेंगे धर्म की तो करेंगे ही करेंगे मगर मैं आपको कहता हूँ यह सबसे उपर उठकर मोदी जिन्दाबाद का नारा और मन में भारत मता की तस्वीर लेकर कमर के मिकान को बड़ने के लिए चुनाओ में हम आपसे वोट मामने आए सबाबस्पा के साथन में उठकर देश पातां को आपका होट स्पोर्ट माना जाता था मैंने एक चस्मा देखा पहना है पहना है पहना है नहीं पहना है मुझे इससे आप एक नम साफ तरीके से आर्पाद दिखाई देते हैं अखिलेश बाबू भी एक एनक पहन देखें और दूसरे ग्लास से दर्म दिखाई पड़ता है और कुछ दिखाई नहीं नहीं लगना है क्या बदाओ लगना है क्यों और केवल और केवल नरेंद्र मोदी की सबका साथ सबका विकास के इरादीति ये उक्तप देश का बुला कर सकती है और को इनकर सकता है कुछ रवालों के सामने दो रास्ते हैं एक रास्ते पर धोटाले के घड़े हैं उसी रास्ते पर टोप्यारबात का स्पीड प्रेकर है वही पिली भीत पे जनसभाग के दोरान अमिश शहा ने कहा है कि योगी आदितनात ने सारी माफियाओं को उत्रप्रदेश से साफ कर दिया अखलीश बाबु पूछ रहे थे कहां फर्क पड़ा है अखलीश बाबु अगर फर्क देखना है तो काला चश्मा अतार दो अपनी एनक बदल दो हमारी सरकार में अपराद रिकॉर्ड सतर पर कम हुआ है यूपि में कानून का राज रानी का काम किया है आप एक बार फिर बीजेपी सरकार बना दो होली दिवाली पर मुफ्ट गया सिरिंडर देंगे किसान भाईयों अपने खेतों की सिचाई पर विजली बिल नहीं लेंगे बेटियों को स्कूटी देंगे चातर चात्राओं को लैप्टॉप टाबलेट देंगे मित्रो महान सीख गुरु के बलिदान को कौन भुला सकता है हमने देखा है दुनिया के इतियास पड़े हैं स्कूट का तो कोई बलिदान दे सकता है अपनी परिवार से वैस्क बेटों को भे कोई लड़ा सकता है दसंपिता के अलावे कोई नहीं होगा जिसके बच्चे जैसे साब जादों ने भी देश के लिए अपना बलिदान दिया है देश के लिए बलिदान दिया है और उनी की याद में उनके बलिदान को हमारे देश के प्रदान मंत्री जी ने वीर बाल दिन का नाम दे कर मग्र विश्व में इसाब जादों के बलिदान को स्मूर्थी करने का काम नरेंद्र मोधी जी ने किया है मेरे साथ सभी बोलिये जो बोले सो निहार मित्रो मैं आद यहां आया हूँ तीन चरण के चुनाव समाब धोगू ये कि फिलिबित वालो तीन चरण का परिणाम जानना है क्या जानना है बता दो मैं सब जगे घुम के चौते चरण में आया हूँ बता दो पक्का एक तीनों चरण में सपा और बस्पा दोनों का सुपड़ा साप होने वाला और कॉंग्रेस पार्टी तो दूर्बिन लेकर भी दिखाई नहीं पड़ती है मित्रों दूर्बिन लेकर भी दिखाई नहीं पड़ती है आज यहाँ पर पूरे उत्तरप्रेस में जीश्प्रकार पात साल तक बारतिये जनता पार्टी की सरकार चली है उसने जो विकास के काम करें है गरीब कल्यान के जो गाम करें है लॉइन ओर्डर को सुधारने के लिए जो काम करें के कारण पूरे उत्तरप्रदेस में भारतीय जनता पार्टी की लहर है मैं बताता हूँ साथ वे चरण आते आते लहर सुनामी में बदर दाली है सुनामी में बदर दाली है और इसे के साथ खलाल खबरों में इतना ही आप बने रहें न्यूस पॉल इंडिया के साथ झाल झाल